Welcome back friends, this is Current Affairs Funda. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जनवरी मंथ की और ये हमारा होगा सेकेंड वीक। इसका आज हम बात करेंगे part-2 की। तो जैसा मैंने आपको बताया था कि हर एक वीक के दो पार्ट आते हैं, पार्ट वन और part-2. तो आज इस सेकेंड वीक का part-2 है जिसमें हम लगभग 35 से 40 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। साथ में मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि इस वीडियो में जो इस वीडियो का पीडीएफ फॉर्मेट या इलेक्ट्रॉनिक वर्जन है वो आप इस वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं www.currentaffairsfunda.com। तो यहाँ पर कंप्लीट आपको पीडीएफ फॉर्मेट में रीड करने को मिल जाएगा। साथ में दोस्तों अगर पहली बार आप ये वीडियो देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और आप लाइक करें और कमेंट करके अपने डाउट पूछ सकते हैं, साथ में शेयर करना ना भूलें। सबसे पहले क्वेश्चंस की ओर मूव करते हैं। इसमें पूछा गया है National Youth Day is celebrated on which date. Question पूछ रहा है कि नेशनल यूथ डे मतलब राष्ट्रीय युवा दिवस ये किस तारीख को मनाया जाता है। तो मैं ये मनाया जाता है जनवरी 12 को। क्यों? क्योंकि इस दिन स्वामी विवेकानंद जी जो कि एक फिलोसफर थे, यूथ के प्रेरणा स्रोत थे, बहुत इंस्पायरिंग थे लोगों के लिए, तो इस वजह से नेशनल यूथ डे मनाया जाता है उनके बर्थ एनिवर्सरी को, मतलब जिस दिन उनका बर्थ डेट होता है उस दिन मनाया जाता है। और अभी ये मनाया गया वन फिफ्टी फोर्थ, उनका जो बर्थ हुआ है वो एक सौ चौवन, वन फिफ्टी फोर्थ सेलिब्रेट किया गया है। ठीक है, बर्थ एनिवर्सरी जो है वो कौन सी है, वन फिफ्टी फोर्थ, ये भी आप नोट डाउन साथ में कर लें। ठीक है, और ये जो जनवरी 12 को नेशनल यूथ डे जो है ये कब से मनाया जा रहा है, 1985 से ये लगातार मनाया जा रहा है। ठीक है, और इस वर्ष की थीम क्या है नेशनल यूथ डे की, थीम नोट डाउन कर लें, ये है यूथ फॉर डिजिटल इंडिया, ये थीम है, थीम आपसे पूछी जा सकती है। अगले क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो इसमें पूछा गया है which state has signed MOU with National Dairy Development Board NDDB। अभी किस राज्य ने, किस स्टेट ने एक एमओयू साइन किया है National Dairy Development Board NDDB के साथ में प्रमोट करने के लिए डेयरी डेवलपमेंट। तो ये किसने किया है, अरुणाचल प्रदेश ने। अरुणाचल प्रदेश ने ये एग्रीमेंट साइन किया है। और किस मौके पर ये एग्रीमेंट साइन हुआ है, ये हुआ है वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट जो 2017 में अभी हाल ही में संपन्न हुई थी, उस मौके पर ये एक साइंड हुआ है। ठीक है, डेयरी डेवलपमेंट के लिए National Dairy Development Board NDDB के साथ में अरुणाचल प्रदेश ने। ठीक है, अगले क्वेश्चन के यहाँ पर हम बात करते हैं। इसमें पूछा गया है second submarine of six being built at the Mazagon Dock Ship Builders Limited, जिसको हम कहते हैं एमडीएल, इसको आप करेक्ट कर लें, MDL in Mumbai. What is the name of that submarine, आपको उस पनडुब्बी का नाम बताना है। देखिए मुद्दा ये है कि 75 प्रोजेक्ट जो है इंडियन नेवी के, ये इसको हैंडओवर करने हैं। और वो बात की जाए तो इसमें जो 6 पनडुब्बी हैं ये किसके द्वारा बनाई जा रही हैं, एमडीएल ग्रुप के द्वारा, Mazagon Dock Ship Builders Limited. तो अभी इसके जो सेकेंड सबमरीन है जिसको 6 बनाने हैं, 6 में से सेकेंड जो सबमरीन है वो अभी वर्किंग में आ चुकी है। तो आपको बताना है कि वो जो अभी हाल ही में बनाई है उसका नाम क्या है। तो नाम है खांडेरी। ये आप नाम नोट डाउन कर लें। तो पहली वाली जो फर्स्ट सबमरीन है उसका नाम भी नोट डाउन कर लें। यहाँ पर फर्स्ट का नाम क्या है, ये फर्स्ट का नाम है कालवरी, ठीक है, ये फर्स्ट थी। और जो सेकेंड है एमडीएल ग्रुप की, सेकेंड का नाम नोट डाउन कर लें, सेकेंड का नाम क्या है, खांडेरी, जो इस क्वेश्चन में पूछी गई है, ठीक है। और ये जो सबमरीन है किसके कोलेबोरेशन के साथ बनाई गई, एमडीएल कंपनी ने कोलेबोरेट किसके साथ किया है, एक फ्रांस की कंपनी है उसके साथ कोलेबोरेट करते हुए। क्योंकि 75, अगर मैं 75 प्रोजेक्ट की बात करूं इंडियन नेवी के लिए, तो ये उसका ही एक छोटा सा पार्ट है। एमडीएल को 6 पनडुब्बी, बात की जाए 6 पनडुब्बी बनाने का कार्यभार मिला है, तो ये फ्रांस, फ्रांस के साथ में ये कोलेबोरेट करके ये काम कर रही है। तो पहली थी कालवरी और सेकंड थी खांडेरी। अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो इसमें पूछा गया है कि which Indian bank has introduced digital payment wallet and point of sale machine to enable their devotees to pay donations in the temple. अभी हाल ही में कौन सी बैंक ने इंट्रोड्यूस किया है डिजिटल वैलेट को और पॉइंट ऑफ सेल मशीन जो होती है, आप देखते होंगे कहीं शॉपिंग करने जाते होंगे बड़ी सी मशीन होती है और उस मशीन में जब आप अपना कार्ड फंसाते हैं, कार्ड स्वैप कराते हैं, तो आपको पेमेंट वहाँ पर आपसे ले लिया जाता है। तो वो पॉइंट ऑफ सेल मशीन होती है। और डिजिटल वॉलेट जो है ये एक मंदिर में जो है डोनेशन लेने के लिए एक स्कीम है, एक, एक इनिशिएटिव है। तो किस बैंक ने ये किया है? ये किया है एचडीएफसी बैंक ने। और एचडीएफसी बैंक ने कहाँ पर किया है? तमिलनाडु के, तमिलनाडु में कन्याकुमारी डिस्ट्रिक्ट में के पांच टेम्पल हैं, फाइव टेम्पल, वहाँ पर ये किया गया है, ठीक है। तो ये डायरेक्टली आपसे क्वेश्चन यहाँ से ही पूछा जा सकता है। अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो इसमें कहा गया है who has reappointed as a Nicaragua's president. आपको बताना है कि निकारगुआस के जो प्रेसिडेंट हैं वो अभी हाल ही में रीअपॉइंट हुए हैं, तो आपको उनका नाम बताना है। उनका नाम है डेनियल ऑर्टेगा। ये आप नाम नोट डाउन कर लें। और ये नॉर्थ, अगर बात की जाए ये सेंट्रल अमेरिका की एक कंट्री है, तो ये भी आप नोट डाउन कर सकते हैं। इसकी कैपिटल क्या है? ये कैपिटल है मैंगुआ, और करेंसी यहाँ की क्या है ये आप नोट डाउन कर लें। नाम थोड़े से अजीब से हैं तो इसलिए मैंने यहाँ पर डायरेक्ट नोट डाउन कर दिया, आप यहाँ से इसको करेक्ट वर्जन में नोट डाउन कर सकते हैं, ठीक है। और ये तीसरी बार लगातार बनाए गए थे। अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। इसमें कहा गया है who has newly appointed as a president of BMW group India. अब अगर बात की जाए कि बीएमडब्ल्यू ग्रुप जो है ये कहाँ की लग्जरी गाड़ी है, तो ये है जर्मन कंपनी की। तो ये भी आप इसमें साइड में नोट डाउन कर लें, जर्मनी हेडक्वार्टर है इसका और जर्मनी बेस्ड ये कार है। तो बीएमडब्ल्यू ग्रुप इंडिया के नए प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए, उनका नाम नोट डाउन कर लें, ये विक्रम पावाहा। ये डायरेक्टली क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। और इन्होंने किसको टेक ओवर किया है? He will take over from Frank Scholder, ठीक है, इनको टेक ओवर किया है। और अब ये क्या है कि इनको भेज दिया गया है बीएमडब्ल्यू के कोई एक हेडक्वार्टर ग्रुप जो है जर्मनी में, वहां पर इनको भेज दिया गया है। और अब इंडिया के लिए है विक्रम पावाहा।
अगले क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो इसमें पूछा गया है name the Indian hockey player who has selected as a member of International Hockey Federation athletes committee. आपको बताना है कि उस भारतीय हॉकी खिलाड़ी का नाम जिसका सिलेक्शन हुआ है एक मेंबर के तौर पर International Hockey Federation athletes committee में, तो वो खिलाड़ी कौन है ये आप नोट डाउन कर लें साइड में। ये है P R Sreejesh, directly note down कर लें, ठीक है। और ये इंडियन हॉकी टीम के कैप्टन भी है और अब इनको मेंबर बना दिया गया है International Hockey Federation athletes committee का। अगले क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो ये नीति आयोग से रिलेटेड है। नीति आयोग ने प्रोजेक्ट किया है भारत की जो जीडीपी ग्रोथ रेट है वो कितनी, तो ये आपको बतानी है, ये 8.0। तो आप ये नोट डाउन कर लें, 8% जो है जीडीपी ग्रोथ प्रोजेक्ट किसके द्वारा की गई है, नीति आयोग। और इसकी फुल फॉर्म क्या है ये भी आप नोट डाउन कर लें, ये National Institution for Transforming India, ठीक है। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक थिंक टैंक है जिसका मेन वर्क क्या होता है, पॉलिसीज एंड प्लान्स बनाना। और इसने रिप्लेस किसको किया था ये भी आप नोट डाउन कर लें, प्लानिंग कमीशन को। जब मोदी जी की गवर्नमेंट आई थी तो उस समय पर प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस करके ये नीति आयोग बनाया गया था, ठीक है। फुल फॉर्म आप नोट डाउन कर लें, N for National Institution for Transforming India, ठीक है। और एक चीज और, कभी-कभी आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि नीति आयोग जो है इसकी चेयरमैनशिप किसके हाथ में होती है। चेयरमैनशिप इसकी होती है हमेशा प्राइम मिनिस्टर, जो भी करंट प्राइम मिनिस्टर होता है उसके पास में। अगले क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो इसमें आपसे पूछा गया है कि India has signed MOU with which country to construct 3000 rain water harvesting system. अब देखो 3000 रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम जो है वो इंस्टॉल, वो कंस्ट्रक्ट किए जाएंगे भारत के द्वारा, और किस दूसरे देश के साथ में भारत ने एक समझौता किया है, एक MOU, memorandum of understanding sign किया है, तो ये किया है श्रीलंका के साथ में। और अमाउंट जो है वो कितना है, ये है 30 करोड़ श्रीलंकन रुपीस, ठीक है, 30 करोड़ श्रीलंकन रुपीस इस अमाउंट, ये टोटल कॉस्ट एस्टिमेशन है यहाँ की, तो ये भी आप नोट डाउन कर लें। और इसका मेन मोटिव क्या होगा कि ड्रिंकिंग वाटर जो सप्लाई फैसिलिटी है हाउस होल्ड के लिए उसको और ज़्यादा इम्प्रूव किया जाए, clean drinking water supply facility जो है वो हर घर तक पहुंचे। अगले क्वेश्चन की बात की जाए, इसमें पूछा गया है कि where is world's first gender literature festival is scheduled to be held. Question पूछा गया है कि जेंडर लिटरेचर फेस्टिवल जो है ये दुनिया का पहला होगा, ये कहाँ पर होने वाला है, तो ये पहले तो आप नोट डाउन कर लें होगा कब, ये होगा अप्रैल 2017 में, और कहाँ पर, ये होगा बिहार पटना में, ठीक है। और ये बेसिकली है क्या, इसका काम क्या होगा, किसके द्वारा ये कंडक्ट किया जाएगा, ये सारी बातें भी हमें जाननी जरूरी है। तो इसका बेसिक मेन एम क्या है, एम इसका ये है कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म क्रिएट करना जिसमें हम आइडियाज़ को एक्सचेंज कर सकें और शेयर और अर्न कर सकें, एक ऐसा एक्सपीरियंस जो लोगों तक पहुंचे, ठीक है।
और जेंडर लिटरेचर के फील्ड में। तो ये बेसिक इसका एम है और किसके द्वारा ये कंडक्ट किया जाता है, ऑर्गेनाइज है, ये भी आप नोट डाउन कर लें। ये फेस्टिवल ऑर्गेनाइज होगा gender resource centre of Bihar women development corporation, ये नोट डाउन कर लें, इसके द्वारा ये ऑर्गेनाइज होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, who has newly appointed as a chairperson of Tata Sons. अब आपको बताना है कि टाटा सन्स जो ग्रुप चेयरमैन, इसके ग्रुप चेयरमैन कौन बनाए गए हैं। तो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा टाटा सन्स ने अभी हाल ही में अपने ग्रुप चेयरमैन को हटाया था, उनका नाम क्या था, वो नाम था साइरस मिस्त्री। ये भी आप नोट डाउन कर लें, साइरस मिस्त्री को हटाया था। उसके बाद में अभी एक नया अपॉइंटमेंट हुआ है, तो ये किसका हुआ है, नटराजन चंद्रशेखरन जो है ये टाटा समूह के, टाटा सन्स के अब ये ग्रुप चेयरमैन होंगे। अब दूसरी चीज़ मैं यहाँ पर और बताऊं कि अभी हाल ही में टाटा ने टीसीएस के चीफ एग्जीक्यूटिव सीईओ और एमडी जो है वो भी बनाए हैं, तो आप उनके बारे में भी नोट डाउन कर लें। टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज जो टीसीएस कंपनी है, सॉफ्टवेयर कंपनी है टाटा की, तो इसने अपॉइंट किया है राजेश गोपीनाथन को। अब ये पहले सीएफओ थे लेकिन अब ये सीईओ हो गए हैं इस ग्रुप के लिए, टाटा का जो टीसीएस कंपनी है उसके लिए। और इन्होंने किसको रिप्लेस किया है, एन चंद्रशेखरन को, क्योंकि एन चंद्रशेखरन जो है अब ये टाटा सन्स के चेयरमैन हो गए, ठीक है। तो ये भी नोट डाउन कर लें साथ में आप। अगले क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो इसमें कहा गया है NTPC inks pact to take over Chhabra thermal power plant which was owned by. Question में पूछा गया कि एनटीपीसी ने भी हाल ही में एक पैक्ट साइन किया है जिसके अंतर्गत जो छाबड़ा थर्मल पावर प्लांट है उसको टेक ओवर करेगा। तो आपको बताना है कि छाबड़ा थर्मल पावर प्लांट जो है ये कहाँ का है, किसके द्वारा ये ऑलरेडी रन हो रहा था। तो दोस्तों अगर बात की जाए राजस्थान का जो राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड है वो और राजस्थान का ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड है, इन दोनों के द्वारा ये जो छाबड़ा थर्मल पावर प्लांट इसको रन किया जा रहा था। तो कौन सा स्टेट ऑन्ड है, ये है राजस्थान, ठीक है। लेकिन अब ये किसके अंडर में आ जाएगा, ये आ जाएगा एनटीपीसी के अंडर कंट्रोल में, ठीक है। तो ये भी आप नोट डाउन कर लें। दूसरी चीज़ और, जो छाबड़ा थर्मल पावर प्लांट है ये basically coal fired power plant है, ठीक है। तो ये राजस्थान का कोल फायर्ड पावर प्लांट भी है, इसको भी आप नोट डाउन कर लें। अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो इसमें पूछा गया है who has got the United States highest civilian honour presidential medal of freedom. जैसे भारत में भारत रत्न होता है हाईएस्ट सिविलियन ऑनर, तो उसी तरह से यूनाइटेड स्टेट्स में होता है प्रेसिडेंशियल मेडल। तो ये किसको दिए जाएंगे ये भी आप नोट डाउन कर लें। तो ये दिया जाएगा जो बिडेन को। तो ये अमेरिका के हैं, तो आप ये भी नोट डाउन कर लें, क्योंकि अभी हाल ही में अभी प्रेसिडेंट ऑफ जो यूनाइटेड स्टेट्स हैं अभी करंट के जो रिटायर्ड होने वाले थे, जिनका कार्यकाल खत्म हो गया था, बराक ओबामा, ठीक है, तो उन्होंने अनाउंसमेंट किया है प्रेसिडेंट्स मेडल का, तो ये दिया जाएगा बिडेन को, क्योंकि इन्होंने अपना लगभग थ्री डिकेट्स सीनेट में, क्योंकि अमेरिका की जो पार्लियामेंट उसको हम क्या कहते हैं, सीनेट कहते हैं, तो सीनेट में इन्होंने तीन, तीन डिकेट्स तक काम किया। तो ये भी अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको भी नोट डाउन कर लें, ठीक है। और ये वहाँ का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड होता है। अगले क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो इसमें पूछा गया है कि government to sell 51% stake to which helicopter service. Government of India जो है वो सेल करने वाली है 51% स्टेक जो है वो किस हेलीकॉप्टर सर्विस कंपनी के लिए, क्योंकि अभी उसी हेलीकॉप्टर सर्विस में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के इक्यावन परसेंट स्टेक थे, तो अब वो उसको सेल कर देगी। तो ये कौन से हेलीकॉप्टर्स हैं? पवन हंस के। बेसिकली पवन हंस कहाँ की कंपनी है? ये दिल्ली बेस्ड कंपनी है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? ये है दिल्ली में, ठीक है। और ये मिनी रत्न फर्स्ट कैटेगरी में भी आती है। पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स की बात की जाए पीएसयू, तो ये मिनी रत्न फर्स्ट कंपनी में आती है, ठीक है, मिनी रत्न फर्स्ट में। तो अब इसकी जो हिस्सेदारी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, वो उसने अपनी विड्रॉल कर ली है, सेल कर दिया है पवन हंस को। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो इसमें पूछा गया है in which country XCMG global construction company of China will invest dollar one fifty million to dollar one fifty million in manufacturing unit for the construction. Question में पूछा गया है कि किस कंट्री का जो, किस कंट्री के लिए XCMG ग्लोबल कंस्ट्रक्शन कंपनी जो चाइना की है वो 150 मिलियन डॉलर जो है वो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट जो है वो प्लांट करने वाली है, कहाँ पर, किस कंट्री के लिए? तो ये होने वाला है भारत के लिए, इंडिया के लिए। तो अगर बात की जाए XCMG की, तो ये चाइना में इसका हेडक्वार्टर है और ये ग्लोबल कंस्ट्रक्शन मशीनरी कंपनी है और ये इन्वेस्ट करने वाली है 150 मिलियन डॉलर कहाँ पर, भारत में, ठीक है। तो ये भी आप नोट डाउन कर लें। दूसरी चीज़ अगर बात की जाए कि इसका बेसिक मोटिव क्या है, तो इसका बेसिक मोटिव क्या है कि भारत में कंस्ट्रक्शन करना और जो भी मटेरियल हैंडलिंग की मशीन्स हैं उनको ऑपरेट करना, इसके लिए ये अपना कंस्ट्रक्शन प्लांट सेटअप करेगी, ठीक है, 150 मिलियन के साथ में। अगले क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो इसमें पूछा गया है which Indian political leader has been appointed as a senior fellow of United States based think tank Atlantic Council. Question में पूछा गया कि भारत के कौन से इंडियन पॉलिटिकल लीडर जो है जिनका अपॉइंटमेंट हुआ है senior fellow of United States based think tank Atlantic Council में। तो ये कांग्रेस के नेता हैं जिनका नाम है मनीष तिवारी, इनका अपॉइंटमेंट इस पर हुआ है। और ये जो थिंक टैंक है अटलांटिक काउंसिल, इसका बेसिक मोटिव क्या होता है कि भारत और अमेरिका के बीच जो भी रिलेशंस हैं उसको और भी ज़्यादा मजबूत बनाना, ठीक है। Three womens weight lifting gold medalist of China were disqualified for doping test, one of them is. आपको ये बताना है कि चाइना की जो तीन वेट लिफ्टिंग गोल्ड मेडलिस्ट हैं, ये तीन की तीनों, तो इनका डोप टेस्ट जो है वो पॉजिटिव पाया गया है। डोप टेस्ट क्या होता है कि आपने कोई एक ऐसा मादक पदार्थ तो नहीं लिया जो आपकी स्टेमिना को बढ़ा दे, ठीक है, तो उसके लिए हर एक खिलाड़ी का डोप टेस्ट भी होता है और उसका सैंपल काफ़ी टाइम तक रखा जाता है। तो आगे की अगर बात की जाए तो इसमें क्या हुआ, 2008 में बीजिंग के जो ओलंपिक हुए थे उसमें इनका डोप टेस्ट जो है वो पॉजिटिव पाया गया है, इस वजह से इनको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है। तो चाइना के तीन वेट लिफ्टिंग गोल्ड मेडलिस्ट हैं, तो इसमें से एक का नाम मैं आपको बताना चाहूँगा, ये है यहाँ पर लियो चोंगोंग। ठीक है, आप वैसे तीनों के नाम यहाँ पर नोट डाउन कर लें तो बेस्ट रहेगा। सबसे पहले है कॉयलेई, ये 75 केजी की चैंपियन है, और चेन ये 48 केजी है, और लियो ये 69 केजी हैं। तो 2008 के जो बीजिंग ओलंपिक हुए थे इसमें इनको डिस्क्वालीफाइड दे दिया गया क्योंकि इनका डोप टेस्ट जो है, इन्होंने ड्रग लिया था एक तरह का, तो वो पॉजिटिव पाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो इसमें पूछा गया है फॉर्मर टूरिज्म मिनिस्टर चंद्रकांत छजेड़, ये भी हाल ही में इनका निधन हो गया, तो बताना है कि किस स्टेट गवर्नमेंट में ये टूरिज्म मिनिस्टर थे या किस स्टेट से ये बिलोंग करते हैं। तो ये करते हैं महाराष्ट्र से। ऐसे जो ये कांग्रेस के काफ़ी सीनियर लीडर थे, तो इस वजह से आप इनको नाम भी इनका नोट डाउन कर लें। और ये टूरिज्म मिनिस्टर थे महाराष्ट्र के, ठीक है, तो ये आपसे पूछा जा सकता है। और ये 1987 में मेयर बनाए गए थे, कहाँ पर? पुणे में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात हम करते हैं, इसमें कहा गया है which state team has won maiden Ranji title 2016-17। अभी किस राज्य ने, किस राज्य की टीम ने पहली बार रणजी टाइटल जो है 2016-17 का जीता है? तो गुजरात, मुंबई, बंगाल, कर्नाटका। मुंबई बहुत बार जीतती है तो मुंबई तो ऑप्शन में नहीं होगा, ये गुजरात ने कारनामा किया है। तो गुजरात ने पहली बार रणजी टाइटल जो है 2016-17 वो अपने नाम पर किया, तो ये अपने आप में बहुत बड़ा एक कारनामा भी है। और इसने बेसिकली 5 विकेट से जीता और मुंबई को हराया, ठीक है। और ये कहाँ पर हुआ था? इंदौर में। इंदौर का एक होलकर स्टेडियम है, होलकर स्टेडियम, वहां पर यह फाइनल हुआ था और इसमें विजयी कौन हुआ? गुजरात। और इसने हराया किसको? मुंबई। ठीक है, ये आप नोट डाउन कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो इसमें आपसे पूछा गया है कि United States has announced end of a 20 year economic embargo on which country. Question में कहा गया है कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने अभी अनाउंस कर दिया है कि 20 वर्ष का जो आर्थिक प्रतिबंध लगाया गया है एक कंट्री पर, वो अब हटा लिया गया है। तो उस कंट्री का नाम आपको बताना है, ये है सूडान। ठीक है, तो सूडान के ऊपर जो है ट्रेड एंड फाइनेंशियल सैंक्शंस लगाया गया था, ठीक है, तो अब वो हटा लिया गया है। 20 साल का इकोनॉमिक एम्बार्गो था, 20 साल का एक आर्थिक प्रतिबंध था, तो अब ये हटा लिया गया है। और ये अनाउंसमेंट किसने किया है? अभी बराक ओबामा ने जाते जाते ये किया, ठीक है। और कुछ और चीज़ें भी आपको पता होनी यहाँ पर ज़रूरी है कि कैपिटल क्या है, ये है खार्टूम, ठीक है, सूडान की। और करेंसी क्या है, ये है सूडानीज पाउंड। और प्रेसिडेंट कौन है, ये है उमर अल बशीर, ठीक है। ये जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आप इसको नोट डाउन भी करते रहें।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो इसमें पूछा गया है name the India's first payment bank which start operation nation wide. अभी कौन सी भारत की जो पेमेंट BANK है जिसने अपने ऑपरेशन स्टार्ट कर दिए हैं पूरे भारत में नेशन वाइड? तो ये किसने किया है? एयरटेल पेमेंट BANK ने। तो एयरटेल पेमेंट BANK की जो भी न्यूज़ मैंने आपको अभी रिसेंटली डिलीवर की थी, आप उसको यहाँ पर भी नोट डाउन कर सकते हैं, ठीक है। और इनिशियल इन्वेस्टमेंट कितना किया है? तीन हजार करोड़ से उसने किया है, ठीक है। तो ये भी आप नोट डाउन कर सकते हैं। और नेशन वाइड जो है वो आप सारे ऑपरेशंस जो है उसने स्टार्ट कर दिए उनतीस स्टेट में भारत के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो इसमें कहा गया है world's highest bridge located in which country. देखो दुनिया का सबसे हाईएस्ट ब्रिज जो है वो कहाँ पर है, पहले आपको ये बताना है। तो ये कहाँ पर है? चाइना में। अब ये न्यूज क्यों आई? क्योंकि चाइनीज का एक जंपर है, जंपर जो कूदने वाला होता है जंपर, उसने एक अचीवमेंट हासिल किया है दुनिया में फर्स्ट का, ठीक है। तो अगर बात की जाए चाइना का एक जंपर है ट्वेंटी नाइन ईयर्स ओल्ड, उसने कंप्लीट कर लिया है दुनिया की सबसे पहली जंप इस दुनिया के सबसे ऊंचे ब्रिज से, जो south east China Yunnan province में है। तो ये भी नोट डाउन आप कर सकते हैं, अपने आप में ये एक बड़ी स्टोरी भी है। तो ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। Chinese based jumper twenty nine years old है ये, और इन्होंने सक्सेसफुली कंप्लीट किया है दुनिया का पहली जंप जो है ये इन्होंने कहाँ से लगाई है? World's highest bridge in south east China's Yunnan province, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो इसमें कहा गया है कि William Peter Blatty has passed away recently, he belongs to which profession. William Peter Blatty जो है इनका हाल ही में अभी निधन हो गया, तो आपको बताना है कि इनका व्यवसाय क्या था, ये बाई प्रोफेशन कौन थे। तो ये थे बाई प्रोफेशन ऑथर। अब ये किस तरह के ऑथर थे, अगर बात की जाए एक्सोर्सिस्ट, ठीक है, एक मैं वर्ड यहाँ पर नोट डाउन कर रहा हूं। ये होता है कि जैसे कि एक तरह से डरावनी या फिर जादू दिखाने वाला, ठीक है, तो इस तरह की जो बुक्स थी या फिर मूवीज थी उसमें इन्होंने काम किया है, ठीक है, और ये ऑथर थे बाई प्रोफेशन, ठीक है। तो ये भी आप नोट डाउन कर सकते हैं। और इनकी एक बहुत फेमस नॉवेल थी जो इसी जादू टोने के लिए जानी जाती थी, नाइनटीन सेवेंटी वन में वो इन्होंने पब्लिश की थी और उसका नाम भी यही था, एक्सोर्सिस्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो इसमें कहा गया है in which state festival Anand Utsav has begun on the occasion of Makar Sankranti. Makar Sankranti के अवसर पर अभी एक फेस्टिवल है आनंद उत्सव, वो कहाँ पर मनाया गया? तो ये हुआ है मध्य प्रदेश में, ये आप नोट डाउन कर लें। और ये एक तरह का हैप्पीनेस फेस्टिवल है और पूरे सप्ताह तक चलने वाला ये फेस्टिवल होता है। मकर संक्रांति के अवसर पर मध्य प्रदेश में ये मनाया गया, ठीक है। तो आप इसको नोट डाउन कर लें। और इस मौके पर बहुत सारे नए स्पोर्ट्स भी होते हैं जैसे कि खो खो, रेसलिंग, कबड्डी, ये कल्चरल जो प्रोग्राम्स थे, कल्चरल फंक्शंस थे, वो ऑर्गेनाइज हुए।
अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। इसमें कहा गया है name the state where first solar powered boat Aditya inaugurated by the chief minister. आपको बताना है कि उस पहली सोलर पावर्ड बोट का नाम जो अभी हाल ही में अभी लॉन्च की गई, तो ये केरला के जो चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने इसको लॉन्च किया। तो केरला के चीफ मिनिस्टर हैं, उनका नाम भी आप नोट डाउन कर लें, ये है पिनरई विजयन। ठीक है, ये डायरेक्टली क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। और इस मौके पर जो चीफ गेस्ट थे वो कौन थे? पीयूष गोयल जी। ये मिनिस्टर ऑफ स्टेट है, इंडिपेंडेंट चार्जेस है न्यू रिन्यूएबल एनर्जी। ठीक है, तो ये आप नोट डाउन कर सकते हैं। और ये सर्विस कहाँ से कहाँ तक की देगी ये बोट? ये बोट सर्विस देगी बैकॉम से इस प्लेस तक में। ठीक है, ये आप दोनों नाम नोट डाउन कर लें। फाइन, तो ऐसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में पूछे भी जा सकते हैं केरला में। अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो इसमें कहा गया है पोंगल फेस्टिवल जो होता है ये किस राज्य में सेलिब्रेट किया जाता है? केरला, तमिलनाडु, कर्नाटका, तेलंगाना। तो ये सेलिब्रेट किया जाता है तमिलनाडु का एक ये फेस्टिवल होता है। और इस फेस्टिवल में बेसिकली क्या किया जाता है, कब हुआ था? ये हुआ था 14 जनवरी को, 14 जनवरी 2017 को ये मनाया गया था ये फेस्टिवल पोंगल जो है। और ये तमिलनाडु राज्य का एक ये फेस्टिवल होता है। और इस दिन क्या किया जाता है बेसिकली कि जो भी हमारा प्रकृति होती है, नेचर होता है ना, उसको हम लोग थैंक्स गिविंग एक इनिशिएटिव होता है जो किया जाता है। और एक तमिलनाडु में एक वर्ड होता है जिसका मतलब क्या होता है, टू वॉयल। ठीक है, ये आप नोट डाउन कर लें। इस वर्ड का मतलब होता है कि thanks giving to the nature. ठीक है, और एक इसमें टेक्निकल नेम भी दिया जाता है तमिलनाडु में, इसको कहते हैं टू वॉयल। ठीक है, ये भी आप नोट डाउन कर लें। अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। इसमें कहा गया है कि इंडियाज फर्स्ट मेड में तोसाद म्यूजियम जो है वो कहाँ पर, कि भारत के किस राज्य, किस शहर में स्थित होगा। ठीक है, तो ये होगा यूनियन टेरिटरी दिल्ली में। अब मैं आपको बता दूं कि मेड में तोसाद म्यूजियम ये बेसिकली है कहाँ पर, ये है लंदन में। अगर मैं बात करूं ऑल ओवर द वर्ल्ड की, तो लेकिन अब ये भारत में भी एक इसकी ब्रांच ओपन होगी। एक तरह से ये भारत का पहला मेड में उस्ताद म्यूजियम होगा। इसमें क्या होता है कि जो मोम के पुतले लगाए जाते हैं, ठीक है, तो मोम के पुतले लगाए जाएंगे किसके, वैक्स फिगर्स जिसको हम कहते हैं, वैक्स बेसिकली मोम को कहते हैं, तो वैक्स के पुतले लगाए जाएंगे अमिताभ बच्चन और लेडी गागा के। तो ये सबसे पहली बार कहाँ पर ओपन हो रहा है, दिल्ली में। तो इस वजह से आप इसको नोट डाउन कर लें, ये की क्वेश्चन भी है। और कहाँ पर दिल्ली में, ये दिल्ली पे कनॉट पैलेस जो है रीगल सिनेमा, उसके पास में ही ये म्यूजियम बनाया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें कहा गया है जापानीज पीएम शिंजो अबे, इन्होंने वन ट्रिलियन एन का एक पैकेज जो है ये एक कंट्री के साथ में किया है। तो किस लिए, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल रिलेशंस को मजबूत करने के लिए, ठीक है, कि और उसको इम्प्रूव किया जा सके।
तो उसके लिए वन ट्रिलियन येन। तो ये किस कंट्री के साथ किया है? ये किया है फिलीपींस के साथ में, ठीक है, ये नोट डाउन कर लें। और अगर फिलीपींस से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए हो आपको, जैसे ही अगर मैं जापान की बात करूँ तो जापान की करेंसी क्या है? ये है येन, और कैपिटल क्या है? तो आपको पता होगी टोक्यो। और अगर बात की जाए फिलीपींस की, तो फिलीपींस की कैपिटल है मनीला, जहां पर ADB Asian development bank जो है इसका हेडक्वार्टर भी है। तो ये की क्वेश्चन यहाँ से भी बन सकता है, इसको भी नोट डाउन कर लें। और करेंसी क्या है? फिलिपियानो पेसो। और प्रेसिडेंट कौन है? ये है रॉड्रिगो, ठीक है। तो आप इनका नाम जरूर नोट डाउन कर लें, ये क्वेश्चन शायद आपसे पूछे जाएं अपकमिंग एग्जाम्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है digital Dakiya scheme inaugurated in which state to encourage the cashless transactions. Question पूछ रहा है कि डिजिटल डाकिया स्कीम जो है ये इंडियन पोस्ट ऑफिस के द्वारा एक स्कीम है और इसका मेन एम क्या है कि इनकरेज करना लोगों को कैशलेस ट्रांजैक्शन के द्वारा। ये किस राज्य ने चलाई है? तो ये चलाई है मध्य प्रदेश, एमपी ने, ठीक है, मध्य प्रदेश ने इस स्कीम को चलाया है। और अगर बात की जाए डिजिटल डाकिया या आप कह सकते हैं डिजिटल पोस्टमैन, तो इसमें क्या होगा कि ये विजिट करेंगे घर घर जाकर लोगों के और उनको एक तरह से अवेयर करेंगे कि आप कैशलेस ट्रांजैक्शन करिए और इसके बेनिफिट्स बताएंगे और लोगों को इनकरेज करेंगे कैशलेस ट्रांजैक्शंस के लिए, ठीक है। अगले क्वेश्चंस की ओर मूव करते हैं। इसमें कहा गया है कि two days camel festival begins in which city. दो दिन का एक कैमल फेस्टिवल होता है जिसमें बहुत सारे ऊँट होते हैं। तो ये फेस्टिवल जो है ये कहाँ पर मनाया जाता है? आपको पता है कि कैमल कहाँ के हैं? कैमल तो राजस्थान के हैं, तो सारे के सारे देखो राजस्थान के यहाँ पर सिटी मैंने मेंशन किए हुए हैं। तो ये हमारा राइट आंसर क्या है? बीकानेर में, ठीक है, बीकानेर में ये फेस्टिवल होगा। इस दिन क्या होता है कि ये फेस्टिवल जो होता है इसमें बात की जाए तो कैमल का डांस होता है, ठीक है, और कैमल की रेस होती है। ये सारे फंक्शंस ऑर्गेनाइज किए जाते हैं। अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो इसमें कहा गया है who has taken the charge as a interim CEO of Prasar Bharati. आपको बताना है प्रसार भारती का जो अंतरिम सीईओ है उसके पद पर अभी कौन आए हैं? तो ये आए हैं राजीव सिंह। राजीव सिंह, आप ये नाम नोट डाउन कर लें, शायद आपके अपकमिंग एग्जाम्स में पूछ लिया जाए, क्योंकि अभी क्या हुआ है कि जो राजीव सिंह हैं ये मेंबर थे फाइनेंस में प्रसार भारती बोर्ड के, और अब इनको चार्ज दे दिया गया है एंट्रिम सीईओ आपका, ठीक है, क्योंकि अभी एस सी पांडे, ठीक है, ये आप नोट डाउन कर लें, सबसे पहला वाला ऑप्शन जो है ये अभी रिटायर्ड हो गए हैं, ठीक है, तो फरवरी में, तो इस वजह से अब इनको एंट्रिम सीईओ बनाया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो इसमें कहा गया है कि सुरजीत सिंह बरनेला पासे सबे, सुरजीत सिंह बरनेला इनका भी हाल ही में निधन हुआ और ये पहले गवर्नर थे किस स्टेट के? तो ये पहले गवर्नर किस स्टेट के थे ये क्वेश्चन आपसे पूछा सकता है, तो उत्तराखंड, ठीक है, उत्तराखंड के ये पहले गवर्नर भी थे। तो आप ये क्वेश्चन नोट डाउन कर सकते हैं क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में आ भी सकते हैं, ठीक है। और ये पंजाब के चीफ मिनिस्टर भी रह चुके हैं सुरजीत सिंह बरनेला, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, इसकी बैकग्राउंड थ्योरी आप नोट डाउन कर सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर हम बात करते हैं। इसमें कहा गया है which year recorded as a country's warmest year. आपको बताना है कि कौन सा वर्ष जो है वो रिकॉर्ड किया गया सबसे ज़्यादा गर्म दिन, ठीक है, वार्मेस्ट ईयर आपको बताना है कि वो रिकॉर्ड किया गया। तो ये कौन सा सबसे ज़्यादा ईयर जो है वार्मेस्ट ईयर रिकॉर्ड किया गया, तो ये है हमारा आंसर 2016, ठीक है। तो ये भी आप नोट डाउन कर लें। और ये किसके द्वारा होता है, ये होता है आईएमडी, जो इंडिया का मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, जो मौसम विभाग की सारी जानकारी रखता है। तो इसके द्वारा ये एक स्टेटमेंट रिलीज किया गया, statement of a climate of India 2016। तो इसमें बताया गया सबसे ज़्यादा गर्म दिन जो है, सबसे ज़्यादा ओवरऑल जो गर्म वर्ष होता है वार्मेस्ट ईयर, तो ये 2016 को बताया गया, ठीक है। Which operation launched by the BSF to keep a hawk's eye on the international border. Question में पूछा गया है कि कौन सा ऐसा ऑपरेशन जो बीएसएफ के द्वारा लॉन्च किया गया। Hawk's eye on the international border, इसका मतलब होता है कि इंटरनेशनल बॉर्डर पे बहुत ज़्यादा कोहरा भी है, तो वहाँ पर एक ऐसी अचूक आई से देखा जा सके कि वहाँ पर कोई भी निगेटिविटी ना हो पाए, ठीक है। तो इस वजह से बहुत शार्प आई से, अगर मैं टेक्निकल टर्म में बात करूं कि हैविंग वेरी कीन आई साइट, ठीक है, बहुत तेज तर्रार आंखों वाला जिसको हम कहते हैं, तो उसके लिए एक ऑपरेशन लॉन्च किया गया है जिसका नाम आप नोट डाउन कर लें, सर्द हवा। ये ऑपरेशन लॉन्च किया गया है जिससे जवानों का जो मोटिव किया जा सके, उनको और ज़्यादा मोटिवेट किया जा सके, इस वजह से ये ऑपरेशन परफॉर्म किया गया है सर्द हवा, ठीक है। तो ये नोट डाउन जरूर कर लें, बीएसएफ के द्वारा चलाया गया है। कहाँ पर? ये वेस्टर्न इंटरनेशनल बॉर्डर जो है राजस्थान का, ये वहाँ पर चलाया गया ऑपरेशन। अगले क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो इसमें कहा गया है union information and broadcasting minister M Venkaiah Naidu, इन्होंने इनॉग्रेशन किया है first ever Asia Pacific broadcasting union ABU international television dance festival. तो आपको बताना है ये कहाँ पर किया। क्वेश्चन आपसे ये पूछ रहा जा रहा है कि हमारे यहाँ के जो union information and broadcasting minister हैं एम वेंकैया नायडू जी, तो इन्होंने एक पहला जो है first ever Asia Pacific broadcasting union ABU international जो है टेलीविज़न डांस फेस्टिवल जो होता है वो कहाँ पर इन्होंने उसका इनॉग्रेशन किया, ठीक है। तो ये कहाँ पर हुआ? हैदराबाद में इसका इनॉग्रेशन इन्होंने किया, ठीक है। और ये बेसिकली क्या है कि आर्ट कल्चर और आर्किटेक्चर को, इसके रिच कल्चर को और ज़्यादा इन्हांस करता है। तो आप इसके बारे में नोट डाउन कर लें। और प्रसार भारती जो है वो होस्टिंग कर रहा था इस इवेंट की, तो आप ये भी नोट डाउन कर लें, ठीक है। प्रसार भारती इस इवेंट को होस्ट कर रहा था। और जो कंट्रीज़ थी वो कौन-कौन सी आई थी वो भी आप एक बार नोट डाउन कर लें, क्योंकि मैं यहाँ पर उनके नाम केवल लिख रहा हूँ। तो वो थी Maldives, Afghanistan, Uzbekistan, Philippines, Fiji, Indonesia, Azerbaijan, Malaysia, और भारत, ठीक है, ये राज्य थे। अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। इसमें कहा गया है every year army day is celebrated on a which date. हर एक वर्ष आर्मी डे मनाया जाता है, तो आपसे क्वेश्चन पूछा गया कि वो किस दिन मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है 15 जनवरी को। तो ये नोट डाउन कर लें, जनवरी 15, ठीक है। और कुछ और भी इंफॉर्मेशन की अगर मैं बात करूं तो जो हमारे यहाँ के एक लेफ्टिनेंट जनरल थे के एम करियप्पा, ठीक है, तो ये पहले फर्स्ट कमांडर इन चीफ थे इंडियन आर्मी के, ठीक है, तो 1949 में, तो इस वजह से इस दिन को क्या मनाया जाता है, आर्मी डे, ठीक है, हर एक वर्ष आर्मी डे मनाया जाता है। अगले क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो इसमें पूछा गया है India's rank in global talent competitiveness index. आपको बताना है कि भारत की रैंक जो है ग्लोबल टैलेंट कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स जो है इसमें कितनी है, तो ये है 92, बानवे। और अगर ये वर्स्ट है ब्रिक्स कंट्रीज की में की अगर बात करें ब्रिक्स कंट्रीज की कंपैरिजन में, चाइना की 54 है, रशिया की 56 है और साउथ अफ्रीका की 67 है, ब्राज़ील की 81 है और भारत की कितनी है 92। अब आप सोचेंगे कि ये किस हिसाब से मेज़र की जाती है, तो ये मेज़र की जाती है कि how countries grow, attract and retain talent, ठीक है, मतलब कि टैलेंट को कंप्लीटली बढ़ावा देने के लिए या फिर एक कंट्रीज कैसे ग्रो कर रहा है, और भी कुछ इसके क्राइटेरिया हैं कि ये मेजर करता है कि how countries grow, attract and retain talent, ठीक है। लास्ट ईयर जो है वो भारत की रैंक थी एटी नाइन्थ, लेकिन इस बार और ज़्यादा बढ़ गई है, वो हो गई है 92, ठीक है। और स्विट्जरलैंड ने है वो टॉप किया है, स्विट्जरलैंड फर्स्ट पोजीशन पर है, सिंगापुर सेकंड पर है और यूनाइटेड किंगडम थर्ड पर है। तो ये आप नोट डाउन कर लें, स्विट्जरलैंड जो है ये फर्स्ट पोजीशन पर है और सेकंड पर क्या है, सिंगापुर, ये सेकंड है, और यूनाइटेड किंगडम यूके की अगर बात की जाए तो ये थर्ड प्लेस पर। ये टॉप 1 2 3 पोजीशन भी नोट डाउन करते चलें। अगले क्वेश्चन की बात की जाए, इसमें पूछा गया है minister of youth affairs and sports Vijay Goel, इन्होंने इनोग्रेट किया है क्या, national level competitions in which city. Bharat में नेशनल लेवल कंपटीशंस कराने के लिए स्पोर्ट्स मिनिस्टर जो विजय गोयल जी है इन्होंने इनोग्रेशन किया है, कहाँ पर किया है, तो ये किस शहर में किया है, ये हुआ है न्यू दिल्ली में, ठीक है। और इस मौके पर एक बात की जाए, एक टैगलाइन वो क्या है, वो है खेलो इंडिया। ये आप नोट डाउन कर लें, ये आपसे शायद पूछा जा सकता है। और हमारे यहाँ के यूथ अफेयर्स स्पोर्ट्स अगर मिनिस्टर की बात की जाए तो ये विजय गोयल जी हैं, ये भी आप नोट डाउन करते चले यहाँ पर। और ये कहाँ पर इसका हुआ इनोग्रेशन, ये हुआ है ताल कटोरा दिल्ली का जो एक स्टेडियम है वहाँ पर, ठीक है। तो ये रहे आज के न्यूज़, ऐसे बहुत सारी न्यूज़ हम आप तक जरूर लाएंगे। दोस्तों वीक थर्ड आप तक बहुत जल्दी आएगा और आप हमें फॉलो कर सकते हैं ट्विटर पर भी, फेसबुक पर भी, और हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं W W dot current affairs funda dot com. इस वीडियो की जो ई वर्जन है पीडीएफ फॉर्मेट में वो आप हमारी वेबसाइट पर देख सकते हैं, साथ में यहाँ से आप और प्लेलिस्ट भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करना ना भूलें। Thank you friends, have a good day.